मियोसाज 1, Reduction Devians, कहलाती है मियोस रॐट वण को मजीद 4 Phases प्रोफेज वन को मजीद five sub-stages लेप्रोटीन, जाइगोटीन, पैचीटीन, डिप्रोटीन और डाइकाइनेस में डिवाइड किया जाता है प्रोफेज वन के दोरान क्रोमोजोम के जोड़े बनते हैं और हमोलोगस क्रोमोजोम के नौन सिस्टर क्रोमेटिड्स क्रासिंग और के जरिये अपने इस्सों का तबादला करते हैं इस क्रासिंग और के नतीजे में नए रिकमिनेशन बनते हैं प्रोफेज 1 के बाद मेटाफेज 1 की बारी आती है मेटाफेज 1 के दौरान नुकलियर मेंब्रेन डिसपेर हो जाती है और काइनेटो कोर फाइबर्स हमोमोलोगस क्रोमोजोम के काइनेटो कोर के साथ अटेच हो जाते हैं इस तरह से बाईवेलन्ट सेल के एक्वेटर पर तर्टीब पा जाते हैं मेटाफेज 1 के बाद एनफेज 1 की बारी आती है एनफेज 1 के दौरान काइनेटो कोर फाइबर्स करते हैं और फॉल फाइबर्स लंबे हो जाते हैं इस तरह यह इनफेज 1 क को सेल के मुखालिफ पोल्स की तरफ कहेश लेते हैं एनफेज 1 और माईटोसस की एनफेज में अपनियादी फ़र्दिए है कि एनफेज 1 के दौरान इनफेज 1 के दौरान इनफेज़ ग्रॉमसοम ऑपुजी तरफ की तरफ जाते हैं जबके माई टॉसेज की एनफेज वन में हमने देखा था कि उसमें सिंगल क्रोमेटिड्स ऑपोजिट पॉल्स की तरफ जाते हैं यहां पर हर क्रोमजूम दो क्रोमेटिड्स रखता है इस तरह से इक पॉल पर क्रोमोजूम की आधित अधाद पहुचती है जबके दूसरे पॉल पर क्रोमेटिड्स रखताद पहुचती है इस तरह से क्रोमोजूम की तदाद एनफेज बन में हाफ हो जाती है तो ये एच्छुली एनफेज 1 ही reduction phase है एनफेज 1 में चुनके क्रोमजोम की reduction हो जाती है इसके बाद टीलोफेज 1 की बारी आती है टीलोफेज 1 के दोरान नुकलियर मेंब्रेन दुबारा से बन जाती है नुकलियर लाई रिपेर हो जाते हैं नुकलियर लाई दुबारा से जाहर हो जाते हैं और दो नुकलियर लाई, दो नुकलियर बन जाते हैं हर नुकलियर के आंदर क्रोमजोम की तदाद आती हो जाती है जिसके बाद सेल का cytoplasm डिवाइड करता है जिसके नतीजे में 2 douche cells बनते हैं और हर डाटर सेल के अंदर क्रोमसोम की तदाद हाफ होती है। इसके साथ ही मियोटिक वरंडवियन का अक्तताम हो जाता है।